class10 की वर्ड प्रॉब्लम से हम कितना डरते थे ना, लेकिन ये भी इतनी इजीली सॉल्व हो जाते हैं हमने कभी नहीं सोचा था। यहाँ पर देखिए डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम आपको गिवन है। स्पीड ऑफ बोट यानी कि एक्स फाइंड करना है और speed of stream Y find करना है। स्पीड ऑफ बोट निकालने के लिए सिंपल इन दोनों स्पीड्स को आप ऐड कर देंगे। सबसे पहले यह आ जाएगा 20 और डिवाइड कर देंगे हमेशा 2 से, तो स्पीड ऑफ बोट यानी कि एक्स आ गई है आपकी 10 किलोमीटर पर आवर। इसी तरीके से स्पीड ऑफ स्ट्रीम यानी कि स्पीड ऑफ वाटर निकालने के लिए आप इन दोनों स्पीड्स की डिफरेंस ले लेंगे। यहाँ आ जाएगा 10 और डिवाइड बाय कर देंगे 2 से यहाँ पर भी, तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम और स्पीड ऑफ वाटर आ गई हमारी 5 किलोमीटर पर आवर। ट्रिक पसंद आई हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने 10th वाले दोस्तों के साथ।